और तुसके बारे में तो क्या क्या पॉइट सुनों ने रखे उसके बारे में और इस मैटर में आगे क्या हुता बड़ी है तो में आपको इस सुट में समझा दूँगा गा nue गय मिंग ने क्या क्या किया इस लाइफ्टीम में उन्होंने पहले तो जो श्रियव आइट ने उनको कॉपीराइट स्ट्राइक वाला फोटो बेज decir जो modèle बढ़े वह दिखाए पर उनnaire उन्होंने ऐसा कहा कि उसने to video में रो़ोकर कहा है कि में गों तीन कॉपी राड़ पड़े पर यहा, पर तो दो ही दिकर है और उस दिन गैन-गेमिंग की कॉपी राड़ श्राइक हटी नही थी मतलब उस जाटाने को हटा दी तो भी हटने को दो-तिन दिन लग जाता है टो कि डैन है किए आपने चैनल पर डाला था ज POW जॉक पॉष्ट जाओंस का जो इस तोben है वह है इसमें आप देख सकते हो ओफ लिए कि दो स्ट्राइक दिक रहे जिसमें एक गयमिंग की च्ट्राइक और एक किसी अननोन की है जो हर यूटूबर को रहता है बहुत से यूटूबर दिये इसने च्ट्राइक जैसे कि लोकेश्ट गेमर वह गणा गया जाइन गयमिंग ने वो पॉइंट भी रखा और ग्यान गेमिंग ने ये भी बोला कि अगर तुझे तीन स्ट्राइक पड़ते तो वीडियो कैसे अप्लोड कर सकता है इस मैटर पर अब तक श्रेव आईटी का कोई कहना नहीं आ गया है श्रेव आईटी ने कोई रिस्पॉंस नहीं दिया इस मैटर पर ग्यान गेमिंग ने भी अब देख सकते थे मतलब देखा रहेगा आपने स्टार्टिंग में कि उसने दा एंड लिका होगा वो वीडियो के लाइफ स्ट्रीम के टाइटल में तो वही ग्यान गेमिंग ने वैसे एक्सपोस किया श्रेव आईटी को और उसके साथ कुछ चैट्स भी है जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि ग्यान गेमिंग ने उसको पूछा कि भाई ते को किते स्ट्राइक पड़े तो वह पहले बोल फिर तु वीडियो कैसे अप्लोड कर सकता है तुमें को तेरी यूटूब स्टूडियो का स्क्रीन शॉट भेश तो श्रेव आईटी उसको बोलते है कि कि मेरा यूटूब स्टूडियो खुली नहीं रहा तो ग्यान गेमिंग ने वापस एक बार पुचा कर यूटूब प्रेड करो यह मैंडर क्लोज हो चुका है आपको समझना चाहिए कि हेट स्प्रेड करने से बहुत बड़ी कॉंट्रोवर्सी बन सकती है तो वाइस यही था इस कॉंट्रोवर्सी का एंट अगर शेयो वाइटी को रिस्पॉंस देते तो मैं आपको वह भी बताऊंगा तो फट्या जार शटल्वर्सी का प्रेड चटेवर्सी